नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज हम जो आपका 28 नवंबर 2021 को मंडी निरीक्षक का जो एग्जाम हुआ है 28 नवंबर को, उसके पेपर के बारे में बात करेंगे और मैथ का सॉल्यूशन देखेंगे। क्या मैथ का सॉल्यूशन देखेंगे, मतलब गणित के प्रश्नों का उत्तर देखेंगे, साथ में एक्सप्लेनेशन के साथ भी एक्सप्लेन के साथ आपको बताया जाएगा। तो आप वीडियो शुरू से अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। लास्ट में यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको अच्छा लगता है तो शेयर भी इसे कीजिएगा। आगे मैं आपको बता दूं, आप सीजी व्यापम की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि ये व्यापम के द्वारा ही बनाया गया प्रश्न का उत्तर है आपका मंडी निरीक्षक एग्जाम का, ठीक है, प्रश्न है। तो आपको इससे पता चलेगा कि व्यापम किस प्रकार का प्रश्न बनाता है, ठीक ना, कैसे प्रश्न आते हैं व्यापम के। पहला एग्जाम था 2021 में, जिसमें का प्रश्न आपको इसमें से देखने से पता चलेगा और आपको आंसर भी पता चलेगा इस वीडियो में। चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न यहाँ देखिए, आपके तीस प्रश्न आए हुए थे। मैं देखता हूँ जैसा टाइम लगेगा वैसा तीसों प्रश्न को बताऊंगा, नहीं तो आधे प्रश्न बता के आधे प्रश्न का फिर से एक वीडियो अलग से बना दूंगा। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला प्रश्न आपका आया था, एक व्यक्ति एक खड़ी रेलगाड़ी को तीस मिनट में पार करता है, ठीक ना। वही रेलगाड़ी जो है जब वह व्यक्ति खड़ा रहता है तो उस व्यक्ति को पाँच मिनट में पार कर जाती है, तब उस व्यक्ति एवं उस रेलगाड़ी की चालों का अनुपात ज्ञात कीजिए। चाल पूछा तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए चाल बराबर क्या होता है। तो चाल का बराबर, चाल बराबर होता है आपका दूरी बट्टा समय। क्या होता है? चाल बराबर होता है दूरी बट्टा समय, ठीक ना। अब यहाँ बोलिए, देखिए क्या बोला कि एक व्यक्ति है और एक रेलगाड़ी है। मान लीजिए एक रेलगाड़ी है, ठीक ना, एक रेलगाड़ी है और यहाँ कोई व्यक्ति है। पहले क्या बोल रहा है कि एक व्यक्ति एक खड़ी रेलगाड़ी को तीस मिनट में पार करता है, ठीक ना। मान लीजिए कोई रेलगाड़ी है, इसकी लंबाई अभी इसमें नहीं दिया हुआ है तो हम मान लेते हैं कि एक्स है, ठीक ना। इसकी लंबाई हम मान लेते हैं कि एक्स है। जैसे इसकी लंबाई एक्स है, एक खड़ा व्यक्ति इस रेलगाड़ी को पार करता है तो यहाँ से यहाँ तक जाएगा तो कितना दूरी तय करेगा, ये व्यक्ति एक्स दूरी तय करेगा, ठीक ना। तो उसको कितना समय लगता है, तीस मिनट का समय लगता है पार करने में, ठीक ना। तो इसके लिए समय कितना हो गया, तीस मिनट। समय कितना हो गया, तीस मिनट। और दूरी क्या हो गया, एक्स। तो क्या लिखेंगे, एक्स बट्टा तीस, we one बराबर, ठीक ना, पहला चाल। दूसरा क्या बोला है कि वही रेलगाड़ी, वही रेलगाड़ी जब वह व्यक्ति खड़ा रहता है तो उस व्यक्ति को पाँच मिनट में पार कर जाती है। अब मान लीजिए ये व्यक्ति यहाँ पास खड़ा है, ठीक ना, और रेल, रे, रेलगाड़ी जो है आपका यहाँ से चलना प्रारंभ करता है और लास्ट छोर उसका यहाँ पहुँच जाता है, मतलब इस प्रकार से हो जाता है। तब वो क्या होता है, रेलगाड़ी अपनी जितनी भी लंबाई है रेलगाड़ी की उस पूरी लंबाई को पार करता है, तो कितनी दूरी तय करता है, एक्स दूरी तय करता है। तो रेलगाड़ी भी कितनी दूरी तय किया आपका, एक्स दूरी तय किया, ठीक ना। कितने टाइम में तय किया, पाँच मिनट में तय किया। तो उसका we to क्या हो जाएगा, चाल एक्स बट्टा पाँच। अब पहले का चाल एक्स बट्टा तीस है, दूसरे का चाल एक्स बट्टा पाँच है। तो वही अपने को पूछा है कि इसका अनुपात क्या है। अनुपात मतलब क्या होता है, बट्टा, ठीक ना। मैं यहाँ आपको बताता हूँ, देखिए we one अनुपात we to पूछा हुआ है, ठीक ना। और we one का मान हमारा क्या आया था, we one का मान आया था एक्स बट्टा तीस और we to का मान हमारा आया था एक्स बट्टा पाँच।
ठीक ना, एक्स बट्टा पाँच। तो इन दोनों को अनुपात में है मतलब भाग में होता है, अनुपात का मतलब भाग भाग होता है, ठीक ना। तो एक्स बट्टा तीस को जब गुणा में चेंज करेंगे तो पाँच बट्टा एक्स हो जाएगा और इस प्रकार से एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच छक्का तीस हो जाएगा आपका, कितना आ जाएगा एक अनुपात छः, मतलब एक बट्टा छः या एक अनुपात छः, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ, बी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा आपका। ठीक, इस प्रकार से आपका इसका सही आंसर इसमें निकलेगा। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है कि डेढ़ सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक खंभे को पंद्रह सेकेंड में तथा उतनी ही लंबी को मैं पतला कर देता हूँ थोड़ा, ठीक ना, पंद्रह सेकेंड में तथा उतनी ही लंबी एक दूसरी रेलगाड़ी जो है विपरीत दिशा में चल रही है, आठ सेकेंड में पार कर जाती है, तो दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या है पूछा है, ठीक ना। पहले बात करें तो पहली पहली रेलगाड़ी डेढ़ सौ मीटर लंबा है, दूसरी रेलगाड़ी भी डेढ़ सौ मीटर लंबा है, ठीक ना। पहली जो रेलगाड़ी है उसको डेढ़ सौ मीटर लंबा है, पंद्रह सेकेंड पार होने में समय लगता है। तो पहली रेलगाड़ी जो है मतलब ट्रेन टी वन, ठीक ना, टी वन की चाल कितनी हो जाएगी तो आपका दूरी बट्टा समय हो जाएगा, तो डेढ़ सौ मीटर इसकी लंबाई है, ठीक ना, तो दूरी है और आपका पंद्रह सेकेंड में पार कर रही है, तो इसकी कितना हो जाएगी दस मीटर प्रति सेकेंड इसकी चाल हो जाएगी, कितना हो जाएगा दस मीटर प्रति सेकेंड, दस मीटर प्रति सेकेंड। हमारे पास आंसर में क्या दिया हुआ है किलोमीटर प्रति घंटा, तो हम दस किलोमीटर प्रति सेकेंड को क्या करेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करेंगे। तो जब भी हम मीटर प्रति सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करते हैं तो किसमें गुणा करते हैं अठारह बट्टा पाँच से उसको गुणा करते हैं, ठीक ना, अठारह बट्टा पाँच से गुणा करते हैं तो क्या हो जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस, मतलब कितना हो जाएगा छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, क्या हो जाएगा छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब हमारे पास ये तो पहली रेलगाड़ी की चाल है, हमारे पास क्या पूछा है दूसरी रेलगाड़ी, ठीक ना, जो कि विपरीत दिशा में चल रही है। मान लीजिए पहली रेलगाड़ी ऐसे चल रही है, ठीक ना, एक मिनट, पहली रेलगाड़ी इस प्रकार से चल रही है तो दूसरी रेलगाड़ी विपरीत दिशा में चल रही है, मतलब इस प्रकार से चल रही है, ठीक ना। तो ये आठ सेकेंड में पार करती है, तो ये कब पार करेगी जब यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगी, ये क्या हो जाएगी जब इधर पहुँच जाएगी, मतलब ये दोनों की लंबाई के बराबर जब दूरी तय कर लेंगे, ठीक ना, तब का समय कितना दिया हुआ है आपका आठ सेकेंड समय दिया हुआ है। तो टी टू यहाँ आपका जो सापेक्ष चाल है इसमें वो क्या हो जाएगा डेढ़ सौ मीटर पहले ट्रेन की लंबाई है, डेढ़ सौ मीटर दूसरे ट्रेन की लंबाई, टोटल ट्रेन की लंबाई आपकी हो जाएगी तीन सौ मीटर, और पार कितने में हो रहा है आठ सेकेंड में, ठीक ना। तो इसका कितना हो जाएगा, इसको काट देंगे हम तो कितना हो जाएगा आपका हो जाएगा चार दूना आठ हो जाएगा, और यहाँ आपका सात चक्को अट्ठाईस, पाँच चक्को बीस हो जाएगा, मतलब पचहत्तर बट्टा दो हो जाएगा। क्या पचहत्तर बट्टा दो, पचहत्तर बट्टा दो मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा, ठीक ना, मीटर प्रति सेकेंड। इसको हमको कन्वर्ट किसमें करना है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो यहाँ क्या करेंगे पचहत्तर बट्टा दो गुणा कर देंगे अट्ठारह बट्टा पाँच, तो आपका कन्वर्ट हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा में। अब अठारह बट्टा पाँच इसको काट देंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच एकम पाँच हो जाएगा, पंद्रह पच्चे पचहत्तर हो जाएगा। उसके बाद दो एक कम दो, नौ दूना अठारह हो जाएगा, पंद्रह नमा आपका हो जाएगा एक सौ पैंतीस। कितना, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस। दोनों की चाल कितनी निकल कर आ गई, सापेक्ष चाल 135 किलोमीटर प्रति घंटा। और पहले रेलगाड़ी की चाल कितनी निकली थी, 36 किलोमीटर प्रति घंटा, है ना। समझिए, पहले टी वन की चाल निकली थी 36 किलोमीटर प्रति घंटा, और जो आपकी दोनों की चाल मिलाकर कितना आया, दोनों का चाल मिलाकर हमारा आया अभी आपका पचहत्तर, ठीक ना, एक मिनट, कितना कितना आया था, पचहत्तर बट्टा दो आया था, उसके बाद आपका अठारह बट्टा पाँच आया था, ठीक ना। तो ये कितना हो गया, पंद्रह पच्चे पचहत्तर हो गया, पंद्रह पच्चे पचहत्तर हो गया आपका, और ये दोनों अठारह, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस आया था, ठीक ना, एक सौ पैंतीस। तो एक सौ पैंतीस में हम छत्तीस को घटा देते हैं तो जो आएगा वो आपका टी टू का चाल हो जाएगा। पंद्रह में छः जाएगा नौ हो जाएगा, और आपका बारह में तीन जाएगा नौ हो जाएगा, तो निन्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा जो होगी ट्रेन टी टू की चाल हो जाएगी। इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा इसका, निन्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा। आगे अगला प्रश्न बात करते हैं, यहाँ दिया हुआ है इसका मान क्या होगा, ठीक ना। तो यहाँ देखिए क्या दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, क्यूब रूट दिया हुआ है, ऐसे दिया हुआ है ना आपका cube root zero point zero six four, मतलब क्यूब, क्यूब चौंसठ किसका क्यूब है, चार का क्यूब है। दशमलव के बाद कितने अंक है, तीन अंक है, तो दशमलव के बाद तीन अंक है तो दशमलव के बाद एक अंक बचेगा, ठीक ना। जब क्यूब को हटाएंगे तो तब तो इसका तीन बार गुणा करेंगे दशमलव के बाद तीन अंक हो जाएगा, तो इसका मान आपका इस पूरे का मान जीरो दशमलव चार हो जाएगा। उसके बाद क्या दिया है, प्लस, अब इसका मान क्या है, वन पॉइंट टू वन है, ठीक ना। रूट क्या है, वन पॉइंट टू वन। इसको यदि हम पॉइंट को भूल जाएं तो किसका वर्ग है, ये ग्यारह का वर्ग है, किसका, ग्यारह का वर्ग है। अब दशमलव के बाद कितने अंक है, दो अंक, और यहाँ अपने को करना क्या है, रूट का मतलब क्या होता है, स्क्वायर, वर्गमूल, ठीक ना। वर्गमूल मतलब एक अंक के बाद दशमलव, तो यहाँ क्या हो जाएगा एक दशमलव एक, टोटल जोड़ेंगे तो एक दशमलव पाँच हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा इसमें। आगे बात करते हैं चौथा प्रश्न। तो चौथा प्रश्न है आपका ए अनुपात बी और बी अनुपात सी का मान दिया हुआ है, तो ए प्लस बी अनुपात बी प्लस सी का मान पूछा हुआ है, ठीक ना। तो यहाँ देखिए ए अनुपात बी का मान कितना दिया हुआ है, ए अनुपात बी का मान दिया हुआ है तीन अनुपात चार, ठीक ना। उसके बाद बी अनुपात सी का मान क्या दिया हुआ है, पाँच अनुपात छः। इसको हमको क्या करते हैं, हम ए अनुपात बी अनुपात सी तीनों में कन्वर्ट करके बराबर कर लेते हैं। है, मतलब इन तीनों को बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पाँच का गुणा इसमें कर देते हैं और चार का गुणा इन दोनों में कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा, पाँच का गुणा पहले तीन में, पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा, पाँच चक्को बीस हो जाएगा, ठीक ना, पाँच चक्को बीस हो जाएगा। फिर यहाँ चार पंचे बीस, क्योंकि हम बी को बराबर कर रहे हैं, ठीक ना। उसके बाद चार का गुणा इसमें करेंगे तो छः चक्को चौबीस हो जाएगा। इससे हमको फायदा क्या हुआ, इससे हमको ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात हो गया, ठीक ना, ए अनुपात बी अनुपात सी। अब हम मान लेते हैं ए बराबर पंद्रह है, बी बराबर बीस है और सी बराबर चौबीस है। तो देखिए A plus B, A plus B बराबर क्या हो जाएगा, बीस प्लस पंद्रह बराबर कितना हो जाएगा, पैंतीस आपका, ठीक ना। और अनुपात पूछा हुआ है क्या, बी प्लस सी, तो बी प्लस सी मतलब बीस और चौबीस, बीस और चौबीस कितना हो जाएगा, बीस बीस चालीस, चार चौवालीस हो जाएगा, तो पैंतीस अनुपात चौवालीस हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका पच्चीस छत्तीस पच्चीस पैंतीस पैंतालीस एक सौ पाँच में क्या घटाया जाए कि नई संख्या समानुपाती बन जाए। तो यहाँ आप घटा के या तो आप चेक करना चाहें तो घटा के भी चेक कर सकते हैं, वरना आप ऑप्शन से भी इसको चेक कर सकते हैं। समानुपाती कहने का मतलब है कि पच्चीस बट्टा पैंतीस करने पर, ठीक ना, पच्चीस बट्टा पैंतीस में जो आए वही आपका पैंतालीस बट्टा एक सौ पाँच में भी आए, यही होता है, ठीक ना। समानुपाती कहने का मतलब यही है कि यदि हम पच्चीस बट्टा पैंतीस को काटते हैं तो जो आता है वही आपका पैंतालीस बट्टा एक सौ पाँच को काटेंगे तो आएगा। जैसे इसमें करेंगे तो क्या आएगा, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच सत्ता पैंतीस, इससे आपका पाँच बट्टा सात आता है, इसमें आपका नौ पन्ना पैंतालीस हो जाता है, इक्कीस एक सौ पाँच, तीन तिहाई नौ, तीन सत्ते इक्कीस, इस प्रकार से आ रहा है। तो ऊपर के मान अभी आपके बराबर नहीं आ रहे हैं, ठीक ना। तो इन दोनों को अपने को बराबर लाना है, तो कैसे आएगा बराबर, यहाँ देखिए आप ऑप्शन से भी आप चेक कर सकते हैं, या सभी में पच्चीस माइनस एक्स करके पैंतीस माइनस एक्स, उसके बाद एक्स मान लीजिए घटाया जाए तो पैंतालीस माइनस एक्स करेंगे, एक सौ पाँच माइनस एक्स करेंगे, फिर भी आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन ऐसे में आपका प्रोसेस लंबा जाएगा। यदि हम ऑप्शन से करना चाहें तो ऑप्शन से कर सकते हैं। ये देखिए नौ से यदि हम करते हैं तो क्या आएगा, पच्चीस में नौ घटा देंगे तो कितना आएगा आपका, सोलह आएगा। पैंतीस में नौ घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, छत्तीस आएगा, ठीक ना, छत्तीस आएगा। उसके बाद बराबर क्या करेंगे, पैंतालीस में नौ घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, छप्पन, छियालीस आएगा, ठीक ना, छियालीस। अब देखिए इससे सोलह बटा छत्तीस करते हैं तो कितना, छत्तीस नहीं सॉरी छब्बीस, ठीक ना, तो कितना आ जाएगा आपका, आठ बट्टा तेरह आ जाएगा। क्या इसमें आठ से छियालीस जाएगा, आठ से छियालीस नहीं जाएगा, मतलब ये तो बिल्कुल आपका नहीं होगा। हम लास्ट का चेक करते हैं इक्कीस का, ठीक ना, मतलब इक्कीस हम इन सब में घटा के देखते हैं तो पच्चीस में इक्कीस घटाएंगे तो चार आएगा, बट्टा पैंतीस में इक्कीस घटाएंगे तो आपका चौदह आएगा, ठीक ना। उसके बाद क्या है, बराबर कर देते हैं आपका, पैंतालीस में इक्कीस घटाएंगे तो इक्कीस दूना बयालीस और तीन पैंतालीस, मतलब इक्कीस तीन चौबीस हो जाता है। और एक सौ पाँच में इक्कीस घटाएंगे तो इक्कीस चौको चौरासी हो जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ देखिए अब क्या आता है आपका, दो दूना चार, दो सत्ते चौदह, ये कितना आया आपका, दो बट्टा सात आया। इधर कितना आ रहा है, बारह दूना चौ चौबीस, बारह दूना चौबीस, बारह सत्ते चौरासी, मतलब दो बट्टा सात। ये देखिए तो यदि हम सभी में इक्कीस घटा दिए तो दोनों बराबर आ गए, मतलब समानुपाती आ गए। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी इक्कीस सही आंसर हो जाएगा। आगे बात करें तो इसमें दिया हुआ है निम्न चित्र में इसका मान बताना है अपने को, ठीक ना। तो यहाँ चित्र को समझिए, तो यहाँ देखिए आपका एक त्रिभुज दिया हुआ है सबसे पहले तो इस टाइप से, ठीक ना। इसका मान कितना है तीस अंश, इसका मान कितना है सत्तर अंश। अब आपको पता होगा इसका मान पूछा हुआ है, ठीक ना। इसका मान क्या है कोण वन, तो कोण वन का मान क्या हो जाएगा, आपको पता होगा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। कितना होता है 180 अंश। तो यहाँ आपका सत्तर और तीस दिया हुआ है, मतलब टोटल सौ अंश दिया हुआ है। तो 180 में हम सौ घटा देंगे तो यहाँ कोण ए का मान आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा अस्सी अंश। तो यहाँ अपना कोण ए का मान कितना हो जाएगा अस्सी अंश हो जाएगा। तो कोण ए बराबर कितना हो जाएगा अस्सी अंश हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद क्या पूछा है कोण दो, ठीक ना। तो कोण दो, कोण दो से पहले हम कोण तीन, इसके देखिए आमने सामने की भुजा है, मतलब क्या है सम्मुख कोण है। यहाँ देखिए ये दोनों जो हैं आपके कोण एक व कोण तीन, सॉरी, ठीक ना, यहाँ कोण एक व कोण तीन जो है आपस में बराबर होंगे, ठीक ना, क्योंकि आगे पीछे की भुजा है। तो कोण तीन का मान भी कितना हो जाएगा आपका अस्सी अंश हो जाएगा। तो इस प्रकार से ए अस्सी और ए अस्सी दोनों आपके कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा जो कोण दो का मान होगा वही यहाँ आंसर हो जाएगा आपका, ठीक ना, क्योंकि कोण तीन से पहले माइनस है और कोण एक से पहले प्लस, तो प्लस अस्सी और माइनस अस्सी कैंसिल हो जाएंगे। अब कोण तीन का मान कितना होगा, तो ये देखिए ये जो आपका बना हुआ है इस प्रकार से, इस प्रकार से जो बना हुआ है ये है आपका चतुर्भुज, ठीक ना। और चतुर्भुज के चारों कोणों का मान कितना होता है 360 अंश होता है। चतुर्भुज के चारों कोणों का मान 360 अंश होता है। इसका मान पूछा हुआ है जिसका कोण दो है, बाकी इसका मान दिया हुआ है आपका, इसका मान अस्सी अंश अभी हमने निकाला है, और इसका मान जो है आपका सत्तर अंश दिया हुआ है, इसका मान जो है आपका अस्सी अंश दिया हुआ है। तो इन तीनों को जोड़ के 360 से माइनस कर देते हैं तो कितना हो जाएगा अस्सी दूना एक सौ साठ, एक सौ साठ और सत्तर करेंगे तो दो सौ तीस अंश हो जाएगा। कितना हो जाएगा दो सौ तीस अंश। दो सौ तीस अंश को यदि हम 360 से माइनस करते हैं, 360 से माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा आपका जीरो का जीरो हो जाएगा, छः में तीन जाएगा तीन, एक का एक, एक सौ तीस अंश, ठीक ना। एक सौ तीस अंश कोण दो का मान हो जाएगा, मतलब इसका मान एक सौ तीस अंश हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं, अगला बोला है कि 100 मीटर दौड़ को दो व्यक्तियों ए तथा बी क्रमशः ग्यारह दशमलव पच्चीस सेकंड तथा बारह दशमलव पाँच सेकंड में पूर्ण कर, पूर्ण करते हैं। यदि वह दोनों साथ में दौड़ प्रारंभ करते हैं तो बी लक्ष्य से कितना पीछे था जब ए, जब 100 मीटर की दौड़ को ए पूर्ण कर लेता है, ठीक ना। मतलब पूछ रहा है कि 100 मीटर की दौड़ को ए ग्यारह दशमलव पच्चीस सेकेंड में पूरा कर लेता है और बी जो है बारह दशमलव पाँच सेकेंड में पूरा कर लेता है। दोनों एक साथ दौड़ना तो प्रारंभ करते हैं, लेकिन बी कितना पीछे था जब ये 100 मीटर पूरा दौड़ चुका है, ठीक ना। तो पहले हम सेकेंड का अंतर देखते हैं, सेकेंड का अंतर इसमें कितने हैं। जैसे देखिए बी बारह दशमलव पाँच सेकेंड में पहुंचा, ये कितने में पहुंचा ग्यारह दशमलव दो पाँच में पहुंचा, ठीक ना। तो यहाँ इनके सेकेंड का अंतर कितना है, तो दस में पाँच गया पाँच आपका हो जाएगा, चार में दो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक ना।
ऐसे नहीं आएगा, ये सेकेंड का अंतर इस प्रकार से नहीं आएगा, ठीक ना, क्योंकि एक सेकेंड एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, हम यहाँ उल्टा कर रहे हैं, ठीक ना। यहाँ देखिए कितने लेट में पहुंचा, तो ग्यारह दशमलव पच्चीस है और बारह दशमलव पाँच सेकेंड, तो कितने लेट में पहुंचा, डेढ़ सेकेंड लेट में पहुंचा। यहाँ समझे तो डेढ़ सेकेंड, जैसे देखिए ग्यारह पच्चीस से बारह पच्चीस एक हो जाएगा और पच्चीस पच्चीस पचास मतलब पाँच ए हो जाएगा, ठीक ना। तो इस प्रकार से आपका जो है इस प्रकार जो आपका है एक दशमलव पाँच सेकेंड लेट में पहुंचा है, ठीक ना। एक दशमलव पाँच सेकेंड मतलब डेढ़ सेकेंड जो है बी लेट में पहुंचा है। अब कितना दूरी तय किया है, सौ मीटर दूरी तय किया है। कितना देर में कर रहा है, बारह दशमलव पाँच सेकेंड में कर रहा है। और कितना पीछे जा रहा है ए से, तो डेढ़ पीछे जा रहा है। बस इसको आप हल कर लीजिए, आपका जो है बी कितना पीछे था, आराम से आपका आंसर आ जाएगा। तो इसको आप हल करेंगे तो आसानी से कर सकते हैं। देखिए कैसे होगा, पच्चीस ये आपका पच्चीस चक्को सौ हो जाएगा और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा। यहाँ आप ऐसे नहीं हल करना चाहते, यहाँ दशमलव की वजह से आप हल नहीं कर सकते, तो यहाँ एक जीरो बढ़ा दीजिए और यहाँ दशमलव को हटा दीजिए। जैसे इसको ऐसे कर सकते हैं, एक हज़ार बट्टा एक सौ पच्चीस गुणा एक दशमलव पाँच, ठीक ना। यहाँ भी दस का गुणा कर देते हैं, यहाँ भी दस का गुणा, तो ये दशमलव हट जाएगा, यहाँ एक जीरो जुड़ जाएगा, तो एक सौ पच्चीस से कम एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस अट्ठे आपका एक हज़ार हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो जाएगा, एक सौ बीस में एक अंक के बाद दशमलव, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है तो बारह आपका बचेगा, बारह मीटर आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप उसको आराम से हल कर सकते हैं। आगे बात करें तो समान लंबाई की दो रेलगाड़ियां जो हैं आपका समांतर लाइनों पर एक ही दिशा में छियालीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही हैं। तेज चलने वाली रेलगाड़ी जो है धीमी रेलगाड़ी से छत्तीस सेकेंड में आगे निकल जाती है। प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, ठीक ना। अब यहाँ पूछ दिया तो हमारे पास क्या पूछा है, सापेक्ष यहाँ देखिए समान दिशा में चल रही है। मान लीजिए दो रेलगाड़ियाँ हैं, ये आपका पहला है ये दूसरा है, दोनों आपकी जो है समान दिशा में चल रही हैं और समान लंबाई की हैं, ठीक ना। जितनी भी लंबाई है दोनों की समान है। ये जो है आपका छियालीस किलोमीटर प्रति घंटा चल रही है और ये जो है आपका छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा चल रही है, ठीक ना। तो एक रेलगाड़ी जो है जो छियालीस किलोमीटर प्रति घंटा चल रही है वो छत्तीस सेकेंड में आगे निकल जाता है दूसरी रेलगाड़ी से, ठीक ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो भी अपना लंबाई होगा, लंबाई जो भी होगा क्या होगा, दोनों का लंबाई बराबर है तो दोनों का लंबाई क्या हो जाएगा, टू एल हो जाएगा लंबाई को जोड़ेंगे तो। और इसमें आपका अंतर कितना होगा, चाल में अंतर कितना है, आगे तो निकल जा रही है छत्तीस सेकेंड में, टाइम अपने पास दे दिया कि आगे निकल जा रही है छत्तीस सेकेंड में, ठीक ना। तो टू आपका अभी मैं आपको शुरू में बताया था चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बट्टा समय, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टा समय होता है, ठीक ना। तो दूरी अपना दो रेलगाड़ियां हैं तो पहले का एल दूसरे का एल, मतलब टू एल दूरी हो गया। और कितने सेकंड में आगे बढ़ जा रही है, छत्तीस सेकंड में आगे बढ़ जा रही है, ठीक ना, बढ़ जा रही है छत्तीस सेकंड में आगे। अब इनके चालों में कितना अंतर है, तो छियालीस में दस, छियालीस में छत्तीस को घटा देंगे, छियालीस में छत्तीस को घटा देंगे तो अंतर निकल जाएगा चाल में, कितने का है, दस किलोमीटर प्रति घंटे का अंतर है, ठीक ना, दस किलोमीटर प्रति घंटे। लेकिन हमारे पास आंसर देखिए तो मीटर में दिया हुआ है, ठीक ना, मीटर में आंसर दिया हुआ है, तो हम किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे। तो मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए अपने को पाँच बट्टा अठारह से गुणा करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, दस गुणा पाँच बट्टा अठारह करना पड़ेगा, तब ये हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड में, ठीक ना। दस गुणा पाँच बट्टा अठारह करेंगे तो इसको काट दीजिए आप, तो दो से कटेगा ये केवल, नौ दूना अठारह और पाँच दूना दस, कितना हो जाएगा यहाँ पच्चीस बट्टा नौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पच्चीस बट्टा नौ मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, ठीक ना। अब पच्चीस बट्टा नौ मीटर प्रति सेकंड, तो यहाँ हम कितना लिखेंगे, यहाँ चाल को पच्चीस बट्टा नौ मीटर प्रति सेकंड। अब यहाँ से अपने को एल का मान निकाल लेंगे तो रेलगाड़ी की जो है लंबाई आपकी निकल जाएगी। चलिए तब से मैं इसको मिटा देता हूँ। उसके बाद यहाँ निकालते हैं रेलगाड़ी की लंबाई। रेलगाड़ी की लंबाई एल का मान निकालना है, ठीक ना, एल का मान निकालना है, एक मिनट, एल का मान निकालना है तो क्या करेंगे, छत्तीस यहाँ पच्चीस गुणा छत्तीस हो जाएगा आपका, और दो जो है नीचे आ जाएगा, नौ गुणा दो हो जाएगा, ठीक ना। तो इसमें कितना हो जाएगा, नौ, नौ चौको छत्तीस हो जाएगा आपका, दो एक कम दो, दो दूना चार हो जाएगा, और पच्चीस दूना पचास हो जाएगा, मतलब पचास मीटर आ जाएगा आपका रेलगाड़ी की लंबाई एल का मान, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है आपका कि एक व्यक्ति जो है, ठीक ना, तीन हज़ार रुपये तीन वर्ष के लिए लेने पर तीन हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये, छः हज़ार रुपये दो वर्ष के लिए लेने पर छः हज़ार सात सौ बीस रुपये, छः हज़ार रुपये पाँच वर्ष के लिए लेने पर, सॉरी पाँच हज़ार रुपये पाँच वर्ष के लिए लेने पर छः हज़ार पाँच सौ रुपये वापस करना पड़ता है, उसे किस प्रकार का ब्याज लग रहा है। तो ब्याज हम निकाल लेते हैं, हम एक का निकालेंगे फिर भी अपने को पता चल जाएगा किस प्रकार का ब्याज लग रहा है। जैसे देखिए तीन हज़ार रुपये का तीन वर्ष के लिए कि, कितना पटा रहा है, तीन हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये, तो ब्याज कितना है, तीन हज़ार का तीन हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये दे रहा है, तो ब्याज कितना है आपका पाँच सौ चालीस रुपये, पाँच सौ चालीस रुपये ब्याज दे रहा है तीन साल का, तीन साल का ब्याज पाँच सौ चालीस रुपये दे रहा है, ठीक ना। तो तीन हज़ार का मतलब कितना परसेंट हुआ तीन सौ चालीस, इसको निकालना है तो क्या करेंगे, तीन हज़ार का, ठीक ना, मान लीजिए तीन हज़ार का कितना परसेंट, मान लीजिए एक्स परसेंट है पाँच सौ चालीस, तो यहाँ निकाल लेते हैं कितना परसेंट है एक्स का मान, ठीक ना। तो यहाँ से निकल जाएगा आपका, ये दोनों जीरो से ये दोनों जीरो आपके कैंसिल हो जाएंगे, एक्स का मान हो जाएगा पाँच सौ चालीस बट्टा में तीस, तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा आपका तीन, अठारह तिया चौवन हो जाएगा। तीन वर्ष का ब्याज कितना हो गया? अठारह परसेंट। तो एक वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा? तीन वर्ष का ब्याज आपका अठारह परसेंट हुआ, तो एक वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा? अठारह बट्टा तीन। एक वर्ष का ब्याज हो गया जाएगा अठारह बट्टा तीन, मतलब छः परसेंट। एक वर्ष का ब्याज कितना निकला? छः परसेंट। हम कैसे निकाल रहे हैं इसको? इसको हम निकाल रहे हैं साधारण ब्याज से, है ना, साधारण ब्याज से निकाल रहे हैं। तो साधारण ब्याज से परसेंट निकल गया, मतलब साधारण ब्याज ही होगा। चलिए दूसरा भी चेक कर लेते हैं, उसके बाद तीसरा चेक करने की अपने को आवश्यकता नहीं है। दो चेक कर लेंगे तो अपने को पता चल जाएगा कि यही है, तो हम समय की बचत करेंगे, ठीक ना। तीसरा के लिए फालतू समय व्यतीत नहीं करेंगे। दूसरा देखिए, छः हज़ार का दो वर्ष के लिए छः हज़ार सात सौ बीस रुपये दे रहा है, तो ब्याज कितना है आपका? सात सौ बीस रुपये। ब्याज कितना है? सात सौ बीस रुपये। कितने का? छः हज़ार का ब्याज है सात सौ बीस रुपये। तो मान लीजिए एक्स परसेंट आपका है, ठीक ना, एक्स परसेंट है। तो यहाँ निकाल लेते हैं एक्स का मान, तो ये दोनों जीरो से ये दोनों जीरो आपके कैंसिल हो जाएंगे। एक्स के मान के लिए इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो सात सौ बीस बट्टा साठ हो जाएगा। साठ में दोनों जीरो कैंसिल हो जाएंगे और बहत्तर आपका छः कम छः, छः दूना बारह, बारह छंग बहत्तर हो जाता है, तो बारह परसेंट हो जाएगा दो साल का ब्याज। दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा? बारह परसेंट। तो एक वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा? बारह बट्टा दो, बारह बट्टा दो करेंगे तो एक वर्ष का ब्याज छः परसेंट हो जाएगा। तो पहले में भी हमको दिखा एक वर्ष का ब्याज छः परसेंट, दूसरे में भी एक वर्ष का ब्याज छः परसेंट दिखा, मतलब ये क्या हो रहा है आपका? साधारण ब्याज हो रहा है, ठीक ना। साधारण ब्याज की गणना हो रही है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, साधारण ब्याज। किस प्रकार का ब्याज दे रहा है? साधारण ब्याज। आगे बात करते हैं, नौ संख्याओं को एक अनुक्रम में व्यवस्थित किया गया। प्रथम पांच संख्याओं का औसत जो है आपका पंद्रह है और अंतिम पांच संख्याओं का औसत सोलह है। यदि प्रारंभ से पांचवी संख्या बीस है तो सभी नौ संख्याओं का औसत क्या होगा? अब समझिए, प्रथम पांच संख्याओं का औसत कितना है? पांच संख्याओं का औसत पंद्रह है, मतलब पंद्रह गुणा पाँच करेंगे तो सभी संख्याओं का योग निकल जाएगा। पांच संख्याओं का औसत पंद्रह है, मतलब पंद्रह गुणा पाँच करेंगे तो पांचों संख्याओं का योग निकल जाएगा। तो कितना हुआ पांच संख्या का योग? पचहत्तर हुआ। और अंतिम पांच संख्या का औसत कितना है? सोलह। अंतिम पांच संख्या का औसत कितना है? सोलह। तो इसमें पाँच का गुणा कर देंगे तो अंतिम पांच संख्या का योग निकल जाएगा, ठीक ना। तो सोलह पंचे अस्सी हो गया, ठीक ना। अब शुरू में पांच संख्या, अंतिम पांच संख्या का योग दिया, औसत दिया हुआ है। हमारे पास बताया है कि पांचवी संख्या जो है बीस है, पांचवी संख्या कितनी है? बीस है, ठीक ना। तो नौ संख्या का औसत क्या होगा? तो इन दोनों को हम जोड़ लेते हैं, उसमें बीस घटा देंगे, उसके बाद औसत निकालने के लिए नौ से भाग दे देंगे, तो जो आंसर आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो पाँच में जीरो घटा देते हैं तो पाँच बचता है आपका, सॉरी जोड़ते हैं इसको, ठीक ना। पाँच में जीरो जोड़ेंगे पाँच, आठ सात पंद्रह हो जाएगा। अब इसमें हम बीस को घटा देंगे क्योंकि ये दस संख्या हो गया, पाँच संख्याएँ हो गया, पाँच संख्याएँ हो गया और पांचवी संख्या हमारे पास दी हुई है तो उसको इसमें घटा देते हैं। पाँच में जीरो जाएगा पाँच बचेगा, पाँच में दो जाएगा तीन बचेगा, एक का एक होगा, ठीक ना।
अब इसको हम नौ से भाग देते हैं। क्यों क्यों नौ से भाग दे रहे हैं? क्योंकि अपने को नौ अंकों का औसत निकालना है, जितने संख्याओं का औसत निकालना है उतने से भाग दे दो। तो यहाँ भाग दे देते हैं तो नौ एक कम नौ हो जाएगा, नौ पना पैंतालीस हो जाएगा, कितना आ जाएगा आपका पंद्रह। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न भी आपकी औसत से है, ठीक ना। तो बताया गया है कि ए वन से लेकर A one A two dot dot A eleven कितने तक है, ए इलेवन तक है, ठीक ना। अनुक्रम दिया हुआ है जिसमें A one plus A eleven बराबर माइनस दो, A two plus A ten बराबर, इस प्रकार दो दो अंकों का दिया हुआ है। देखिए ए दो का दिया हुआ है, फिर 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 एक का दिया हुआ है, ठीक ना। टोटल कितने हैं यहाँ बताया गया है, टोटल अनुक्रम आपके ग्यारह हैं। अनुक्रम ग्यारह है कहने का मतलब है आप जब भी भाग देंगे तो किससे भाग देंगे, ग्यारह से भाग देंगे। अनुक्रम ग्यारह है कहने का मतलब है कि ग्यारह से भाग देंगे, ठीक ना। अब सभी का यहाँ जो योग दिया हुआ है उसको हम जोड़ के ग्यारह से भाग दे देते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। पहले क्या दिया हुआ है, A one plus A eleven बराबर माइनस टू, तो यहाँ माइनस टू लिख लेते हैं। उसके बाद क्या है, थ्री है तो प्लस थ्री लिख देते हैं। उसके बाद माइनस सेवन है तो माइनस सेवन लिख देते हैं। उसके बाद प्लस इलेवन है तो प्लस इलेवन लिख देते हैं। उसके बाद आपका माइनस छः है तो माइनस छः लिख देते हैं। फिर आपका बारह है तो बारह लिख देते हैं, ठीक ना। बट्टा में हम कर देते हैं ग्यारह। अब इसको आप जोड़ लीजिए, ती, तीन और दो और सात नौ हो जाएगा, नौ छः पंद्रह हो जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब प्लस वाले को जोड़ लेते हैं तो ग्यारह और तीन चौदह हो जाएगा, चौदह दस चौबीस और दो छब्बीस हो जाएगा, प्लस छब्बीस हो जाएगा, बट्टा में आपका हो जाएगा ग्यारह। अब छब्बीस में पंद्रह घटाएंगे ग्यारह बचेगा, ग्यारह बट्टा ग्यारह बराबर एक, कितना हो जाएगा एक। तो औसत कितना आया अपना एक, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा एक। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि पी अस्सी किलोमीटर एक घंटा बीस मिनट में चलता है, जबकि 120 किलोमीटर दो घंटा चालीस मिनट में चलता है, तथा आर जो है 100 किलोमीटर पी तथा क्यू की चालों की औसत चाल से चलता है, तब आर द्वारा यात्रा पूरा करने में लिया गया समय है, ठीक ना। आर द्वारा यात्रा पूरा करने में कितना समय लिया गया है, तो यहाँ देखिए पी जो है कितना कर रहा है, पी जो है 80 किलोमीटर चल रहा है, 80 किलोमीटर चल रहा है एक घंटा बीस मिनट में। एक घंटा बीस मिनट कहने का मतलब है 80 मिनट, एक घंटा बराबर 60 मिनट और 20 मिनट उसमें जोड़ देंगे तो साठ बीस अस्सी मिनट, एक घंटा बराबर 80 मिनट, ठीक ना। तो 80 किलोमीटर चल रहा है 80 मिनट में, ठीक ना। तो एक घंटा मतलब 60 मिनट में कितना चलेगा, देखिए 60 मिनट या फिर एक घंटा, 60 मिनट या एक घंटा, एक आवर। 80 मिनट में 80 किलोमीटर चल रहा है तो 60 मिनट या एक घंटा में चलेगा 60 किलोमीटर। तो P की चाल कितनी हो गई 60 किलोमीटर। आगे बोल रहा है Q क्या चल रहा है, Q चल रहा है, यहाँ एक मिनट अच्छे से यहाँ लिख दिया तो दिख नहीं रहा है, ठीक ना।
यहाँ देखिए क्यू जो इसका कितना निकल कर आया हमारा कि 60 किलोमीटर, ठीक ना, पी का निकल गया 60 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी चाल है। आगे यहाँ आपका दिया हुआ है क्यू जो है 120 किलोमीटर 2 घंटा 40 मिनट में चल रहा है। क्यू जो है 120 किलोमीटर चल रहा है, 120 किलोमीटर चल रहा है 2 घंटा 40 मिनट में, 2 घंटा 40 मिनट, 2 घंटे का मतलब क्या हुआ, दो गुणा साठ, मिनट में चेंज करेंगे तो दो गुणा साठ करेंगे मतलब 120 मिनट, और 40 मिनट इसमें और है तो 40 20 60 160 मिनट, टोटल कितने मिनट है 160 मिनट, ठीक ना। तो 160 मिनट में चल रहा है आपका 120 किलोमीटर, ठीक ना। समझिएगा अपने को किलोमीटर प्रति घंटा में निकालना है तो हम इसको घंटा में चेंज कर लेंगे। क्यू जो है 160 मिनट में चल रहा है, 160 मिनट में 120 किलोमीटर चल रहा है, तो 60 मिनट में कितना चलेगा, 160 मिनट में 120 किलोमीटर, तो 60 मिनट, 60 मिनट या फिर एक घंटा में, ठीक ना, 60 मिनट या एक घंटा में कितना चलेगा, 120 बट्टा 160 गुणा 60, ठीक ना, इतना चलेगा। तो इसको काट दीजिए आप, ये जीरो से आपका ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ आपका हो जाएगा तीन दूना छः हो जाएगा, आठ दूना सोलह हो जाएगा, और आठ से इसको भाग देंगे तो आठ एकम आठ हो जाएगा, आठ पंचे चालीस हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह गुणा तीन बचेगा तो पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा। तो क्यू की चाल कितनी निकल कर आ गई, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। पी की चाल साठ किलोमीटर प्रति घंटा, क्यू की चाल पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए पी की चाल कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, क्यू की चाल कितनी है, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब क्या बोला है कि आर की जो चाल है, आर की चाल है पी व क्यू की चालों की औसत चाल के बराबर, तो पी व क्यू की चाल को जोड़ देते हैं, साठ प्लस पैंतालीस बट्टा दो कर देते हैं, तो ये औसत चाल निकल जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा एक सौ पाँच बट्टा दो, कितना हो जाएगा एक सौ पाँच बट्टा दो, ठीक ना। अब एक सौ पाँच बट्टा दो किलोमीटर प्रति घंटा चल रहा है आर, ठीक ना, एक सौ पाँच बट्टा दो किलोमीटर प्रति घंटा चल रहा है, तो सौ किलोमीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, ठीक ना, सौ किलोमीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, तो इसको क्या करेंगे, एक सौ सौ बट्टा में एक सौ पाँच बट्टा दो, ठीक ना, तो दो ऊपर चला जाएगा आपका, तो हो जाएगा सौ गुणा दो बट्टा एक सौ पाँच, ठीक ना, एक मिनट, एक सौ पाँच, ठीक, एक सौ पाँच हो जाएगा इसमें। उसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा आपका दो सौ बट्टा एक सौ पाँच हो जाएगा, तो एक सौ पाँच ये एक बार में जाएगा आपका, एक बार में जाएगा और बचेगा कितना, पंचानवे बचेगा, ठीक ना, पंचानवे बचेगा ये, तो यहाँ आपका पंचानवे बचेगा। तो देखिए एक घंटे में यहाँ कितना चल रहा था, यदि हम माने तो पंचानवे कितना टाइम लगेगा पंचानवे के लिए, तो पंचानवे के लिए आपका लगेगा, एक मिनट, हाँ देखिए तो यहाँ कितना आया था अपना, अपना आया था आपका एक सौ पाँच बट्टा दो, ठीक ना, एक सौ पाँच बट्टा दो औसत चाल आया था आर का, ठीक ना। अब इसमें अपने को चलाना कितना है, सौ किलोमीटर, इसको दूरी कितना तय करना है, सौ किलोमीटर। और ये क्या है आपका, ये है आपका चाल, ठीक ना, ये है आपका चाल। तो इसके लिए क्या करेंगे, सौ बट्टा एक सौ पाँच गुणा में यहाँ दो कर देंगे, ठीक ना। तो यहाँ काट देंगे तो बीस पंचे सौ हो जाएगा, इक्कीस पच्चे एक सौ पाँच हो जाएगा, इस प्रकार से आपका चालीस बट्टा इक्कीस हो जाएगा। चालीस बट्टा इक्कीस करेंगे तो आपका हो जाएगा इक्कीस से कम इक्कीस, मतलब एक घंटा लगेगा। उसके बाद कितना बच जाएगा आपका, उन्नीस बच जाएगा, उन्नीस बच जाएगा कितने में, इक्कीस में। इसको हम साठ से गुणा कर देंगे तो इसको हम मिनट में चेंज कर देंगे, ठीक ना। दो घंटा पूरा पूरा लगेगा नहीं, तो हम इसको मिनट में चेंज करने के लिए साठ से गुणा कर देंगे। तो साठ से गुणा करेंगे तो ये आपका कटेगा, सात तिया इक्कीस हो जाएगा, बीस तिया साठ हो जाएगा, उन्नीस दूना अड़तीस हो जाएगा, मतलब तीन सौ अस्सी बट्टा सात हो जाएगा, ठीक ना। तीन सौ अस्सी बट्टा सात को जब भाग देंगे तो सात पना पैंतीस हो जाएगा, बचेगा तीन, सात चौको अट्ठाईस हो जाएगा, बचेगा दो, सात दूना चौदह हो जाएगा, और आपका नौ सत्ते आपका सात दूना चौदह, छः आठ सत्ते छप्पन, मतलब चौवन दशमलव पाँच नौ हो जाएगा लगभग। तो यहाँ कितना हो जाएगा, चौवन दशमलव दो नौ मिनट लगभग आपका हो जाएगा, ठीक ना। बाकी आपका आगे और आएंगे दशमलव में, तो इतने दिया हुआ है ऑप्शन में, देखिए ऑप्शन नंबर सी में, तो एक घंटा चौवन दशमलव दो नौ मिनट ये आपका सही आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर सी। अगला बात करते हैं, अगला दिया हुआ है आपका कि एक समचतुर्भुज के विकर्ण, एक विकर्ण की लंबाई दूसरे की लंबाई का पचहत्तर परसेंट है, इस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल छोटे छोटे विकर्ण के वर्ग का कितना गुना है। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, ठीक ना। तो समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है वो होता है आपका एक बट्टा दो डी वन गुणा डी टू। क्या होता है, एक बट्टा दो डी वन गुणा डी टू। डी वन है पहला विकर्ण, डी टू है दूसरा विकर्ण। अब क्या बोला है कि एक विकर्ण की लंबाई दूसरे विकर्ण की लंबाई का पचहत्तर परसेंट है। पचहत्तर परसेंट कहने का मतलब है पचहत्तर बट्टा सौ, और पचहत्तर बट्टा सौ को जब काटेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर होता है, पच्चीस चक्को सौ, मतलब तीन बट्टा चार, मतलब एक विकर्ण चार है, ठीक ना। पहला विकर्ण यदि चार है तो दूसरा विकर्ण कितना है, तीन है। ये बताया गया है कि एक विकर्ण चार है, चार है तो पहला विकर्ण चार है तो दूसरा विकर्ण तीन है, ठीक ना। बस इसमें मान रख देते हैं हम, ये जो सूत्र है आपका एक बट्टा दो डी वन गुणा डी टू, ठीक ना। तो पहला विकर्ण तीन है, दूसरा चार हम मान लेते हैं, तो एक बट्टा दो हो जाएगा गुणा तीन गुणा चार हो जाएगा। इसको काटेंगे तो दो दूना चार हो जाएगा, तीन दूना छः, क्षेत्रफल कितना निकला छः। अब क्या पूछा है कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल मतलब छः, छोटे विकर्ण के वर्ग का कितना गुना है। छोटा विकर्ण कौन सा है, तीन, तीन व चार दो विकर्ण है तो छोटा इसमें कौन है, तीन, तो तीन का वर्ग कितना होता है नौ, तीन का वर्ग कितना होता है नौ, नौ का छः कितना गुना है, तो इसको काट लीजिए आपका तीन दूना छः, तीन तिहाई नौ, तो दो बट्टा तीन गुना है, कितना है दो बट्टा तीन गुना, जिसके लिए ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा, दो बट्टा तीन गुना, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि एक घन के सभी सतहों के क्षेत्रफलों का, ठीक ना, क्षेत्रफलों का योग 3750 वर्ग मीटर है, तब उस घन के सभी किनारों की लंबाइयों का योग क्या होगा। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए घन के सभी सतहों का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है। घन के सभी सतहों का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर। ए क्या है आपका, कोई भी एक भुजा है, ठीक ना। तो सिक्स ए स्क्वायर बराबर कितना दिया हुआ है आपका, तीन हज़ार सात सौ पचास दिया हुआ है। घन के सभी सतहों के क्षेत्रफलों का योग दिया हुआ है तो सिक्स ए स्क्वायर बराबर तीन हज़ार सात सौ पचास दिया हुआ है। ए स्क्वायर का मान यहाँ छः को पक्षांतर कर देंगे तो आपका हो जाएगा तीन हज़ार सात सौ पचास बट्टा में छः। इसको काटेंगे तो आपका हो जाएगा छः छंग छत्तीस, उसके बाद हो जाएगा छः दूना बारह और छः पंचे तीस आपका, मतलब ए स्क्वायर बराबर छः सौ पच्चीस है। तो छः सौ पच्चीस किसका वर्ग है, पच्चीस का, तो ए बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस, ए बराबर हो जाएगा आपका पच्चीस निकल गया। अब पूछा है कि घन के सभी किनारों की लंबाइयों का योग क्या होगा। तो घन के सभी किनारों की लंबाइयों का योग का सूत्र होता है बारह ए। क्या होता है, बारह ए मतलब ट्वेल्व ए, ट्वेल्व ए या फिर बारह ए। तो घन के सभी लंबा किनारों की लंबाइयों का योग बारह ए होता है, तो ए का मान अपने को पच्चीस निकला है, तो बारह गुणा पच्चीस कर देंगे, बारह गुणा पच्चीस करेंगे कितना आ जाएगा आपका, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस से कम पच्चीस और पाँच तीस हो जाएगा आपका, मतलब तीन सौ। कितना हो जाएगा तीन सौ, मतलब थ्री हंड्रेड। तो three hundred option number C में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी गोले के आयतन को उसके पृष्ठ क्षेत्रफल से विभाजित किया जाए तो परिणाम 27 सेंटीमीटर आता है, गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए भी आपको फार्मूला आना चाहिए, गोले के आयतन को उसके पृष्ठ क्षेत्रफल से। तो गोले का आयतन का सूत्र होता है चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब. क्या होता है, चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब गोले के आयतन का सूत्र होता है। उसको बोल रहा है कि उसके पृष्ठ क्षेत्रफल से विभाजित किया जाए, मतलब भाग दिया जाए, मतलब बट्टा किया जाए। तो गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक ना। इसका बराबर कितना आता है, सत्ताईस सेंटीमीटर। कितना आता है, सत्ताईस सेंटीमीटर। तो इसको काटेंगे तो चार से चार आपका कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, एक आर बचेगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ आर बट्टा तीन हो जाएगा। आर बट्टा तीन बराबर सत्ताईस दिया हुआ है, तो आर का मान कितना आ जाएगा, आर का मान सत्ताईस गुणा तीन हो जाएगा। सत्ताईस गुणा तीन मतलब इक्यासी सेंटीमीटर। कितना हो जाएगा, इक्यासी सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा, इक्यासी सेंटीमीटर। अगला बात करते हैं, अगला प्रश्न है आपका थर्टी सिक्स नंबर का। इसमें बताया गया है कि एक्स की घात फोर प्लस फोर का मान किसके बराबर होगा, पूछा गया है, ठीक ना। तो इसमें देखिए यहाँ आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ यदि माइनस होता, क्या एक्स की घात फोर माइनस फोर होता, तो यहाँ हम सूत्र बना सकते हैं x square minus two square. इसको हम बना देते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जिसको आपने पढ़ा होगा, तो उसका होता है ए स्क्वायर माइनस बी का होल स्क्वायर। इसका सूत्र होता है ए प्लस बी ए माइनस बी, ठीक ना। तो ऐसे में आपका सेकेंड वाला ऑप्शन भी सही होता, लेकिन यहाँ कंफ्यूज किया गया है, यहाँ प्लस किया गया है और प्लस का ऐसा कोई सूत्र होता नहीं है, प्लस का ऐसा कोई सूत्र होता नहीं है, तो ए और बी तो आपके हो नहीं सकते, बिल्कुल गलत हो गया, ठीक ना। आप सी के लिए एक बार सी का हल करके देख लीजिएगा, सी को चेक करके आप देखिएगा आपका ए आ जाएगा पूरी तरह से, ठीक ना। तो सी को आप हल करेंगे, आप कैसे हल करेंगे, तो सी को आप हल करेंगे जैसे आप एक बार एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर यहाँ करेंगे x square plus two minus two x, उसके बाद फिर यहाँ प्लस टू करेंगे, फिर यहाँ करेंगे x square plus two minus two x, उसके बाद फिर यहाँ प्लस करेंगे, फिर टू एक्स करेंगे, फिर यहाँ करेंगे x square plus two minus two x. इस प्रकार से आप इसको हल करेंगे तो आपका ए जो है, जो दिया हुआ है यहाँ शुरू में आपका ए, ए आ जाएगा आसानी से, ठीक ना, ए आ जाएगा। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा आपका। आगे बात करते हैं तो यहाँ बोला गया है युगपत समीकरण, ठीक ना, ये दोनों समीकरण हैं कि कितने हल है, ठीक ना। तो इसका एक सूत्र होता है, ये होता है ए वन बट्टा ए टू, ठीक ना, ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर सी वन बट्टा सी टू। यदि ये तीनों आपस में बराबर होते हैं तो आपका इसके अनंत हल होते हैं, ठीक ना। और यदि इनमें से सी वन बट्टा सी टू ए बराबर नहीं होता, बाकी ये ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू बराबर होते हैं, तो इसका केवल एक हल होता है, मतलब अद्वितीय हल होता है। और यदि तीनों में कोई बराबर नहीं होते हैं तो आपके इसके कोई हल नहीं होते, ठीक ना, कोई हल नहीं होता। तो इसमें ए वन ए वन आपका दो है और बी वन आपका पाँच है और सी वन आपका सत्रह है। ए टू पाँच है, ए टू पाँच है, बी टू तीन है और सी टू चौदह है। तो इसका मान रखते हैं तो देखिए दो बट्टा पाँच हो जाएगा ए वन बट्टा ए टू और बी वन बट्टा बी टू आपका पाँच बट्टा तीन हो जाएगा, सी वन बट्टा सी टू सत्रह बट्टा चौदह हो जाएगा। क्या इन तीनों में से कोई मान बराबर दिख रहा है? कोई बराबर नहीं है, मतलब क्या हो जाएगा, इसका कोई हल नहीं है। तो अद्वितीय हल हो नहीं सकता, केवल दो हल नहीं हो सकता, अनंत हल नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, कोई नहीं, मतलब इसका कोई हल नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, आगे देखते हैं तो यहाँ देखिए एक नदी का प्रवाह दो किलोमीटर प्रति घंटा है। एक व्यक्ति को नदी के प्रवाह के विरुद्ध खेने में उसके प्रवाह के साथ खेने से दुगना समय लगता है, तो व्यक्ति की स्थिर जल में खेने की दर क्या है? स्थिर जल में मतलब उसका दर क्या है, मतलब चाल क्या है पूछा है, ठीक है ना, चाल क्या है। तो नदी का प्रवाह दो किलोमीटर प्रति घंटा, नदी का प्रवाह दो किलोमीटर प्रति घंटा है और मान लेते हैं हम कि जो नाव चला रहा है, ठीक ना, नाविक की चाल मान लीजिए एक किलोमीटर प्रति घंटा है, हम मान लेते हैं एक किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक ना। तो यहाँ क्या पूछ रहा है कि स्थिर जल में, स्थिर जल में खेने की दर क्या है, तो वही हम माने हैं कि स्थिर जल में, शांत जल में नाव के चलने की जो चाल है वो एक किलोमीटर प्रति घंटा है। तो इसमें क्या दोनों में आपका जो है दूरी समान तय कर रहा है, दूरी समान तय कर रहा है। एक में पूछा है कि नदी के प्रवाह के विरुद्ध खेने में उसके प्रवाह के साथ खेने से दुगना समय लगता है, तो बताया गया है कि एक तरफ टी वन लगता है तो दूसरे तरफ टी टू का समय लगता है, ठीक है, मतलब टू टी वन का समय लगता है और दूरी दोनों के लिए आपका सेम है। तो इसको क्या कर लेंगे, दूरी दोनों का सेम है, मतलब डी वन बराबर डी टू है, ठीक ना। दूरी को डी से दर्शाएंगे और दूरी बराबर क्या होता है आपका चाल गुणा समय। क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय, ठीक ना। तो चाल गुणा समय पहला का और दूसरा का चाल गुणा समय दोनों बराबर हैं। तो देखिए जब हम नदी के प्रवाह के विरुद्ध ले जाएंगे तो क्या लिखेंगे, टू माइनस एक्स। नदी के प्रवाह के विरुद्ध ले जाएंगे तो हम लिखेंगे x minus two, sorry x minus two लिखेंगे, ठीक ना, एक्स माइनस टू लिखेंगे। उसके बाद जब नदी के प्रवाह की दिशा में ले जाएंगे तो एक्स प्लस टू लिखेंगे। इसमें जो होता है आपका टी वन समय लगता है, इसमें टू टी वन समय लगता है, ठीक ना। तो टी वन टी वन आपस में कैंसिल हो जाएंगे, एक्स का मान यहाँ निकालेंगे तो खेने की दर निकल जाएगा और यहाँ टू का इसका गुणा करेंगे तो टू एक्स माइनस फोर हो जाएगा, इधर आपका हो जाएगा एक्स प्लस टू। अब ये इधर जाएगा आपका तो इधर से एक्स हो जाएगा टू एक्स माइनस एक्स हो जाएगा और यहाँ दो प्लस चार हो जाएगा। एक्स का मान कितना आ जाएगा छः, एक्स का मान छः आ जाएगा, मतलब छः किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी नाविक के खेने की दर। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा छः किलोमीटर प्रति घंटा। आगे बात करते हैं, अगला है आपका उनचालीस नंबर का प्रश्न, यदि एल समांतर एम है तो कोण ए व कोण दो का मान बताइए, ठीक ना। अब ये दोनों आपके समांतर रेखा हैं, ये बता दिया, ठीक ना, ये तो बता दिया। अब अपने पास पूछ दिया है मान, तो यहाँ देखिए समांतर रेखाओं के बीच जो भी एक लाइन को एक सूत्र होता है, मतलब एक नियम होता है कि समांतर रेखाओं के बीच कोई भी सीधी रेखा जब गुजरती है तो यहाँ जो कोण बनाती है वही कोण यहाँ बनता है, ठीक ना। यहाँ और यहाँ के दोनों के कोण आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ तीस अंश का कोण है तो यहाँ भी आपका कोण दो कितना हो जाएगा, तीस अंश का हो जाएगा। अब आगे बात करें तो एक कोई भी खड़ी रेखा है, ऐसे खड़ी रेखा है तो इसके पूरे का कोण का मान कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। और यहाँ दिया हुआ है इतने का मान अपने को तीस अंश दिया हुआ है, तो इसमें एक सौ अस्सी में तीस अंश घटा देंगे, एक सौ अस्सी में तीस अंश घटा देंगे तो यहाँ अपना कोण एक का मान निकल जाएगा, इसका मान निकल जाएगा, मतलब कोण एक का मान निकल जाएगा। तो एक सौ अस्सी में तीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका, एक सौ पचास आ जाएगा। तो कोण ए का मान कितना हो जाएगा, कोण एक का मान एक सौ पचास हो जाएगा, कोण दो का मान तीन, टोटल कितना हो जाएगा, कोण एक बराबर एक सौ पचास हो जाएगा, एक सौ पचास व कोण दो बराबर आपका तीस अंश, दोनों को जोड़ देंगे तो एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश, जो कि ऑप्शन नंबर आपके डी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश। आगे बात करते हैं, आगे है आपका एक समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का एक जोड़ा पाँच एक्स माइनस दस डिग्री तथा टू एक्स प्लस एक सौ दस डिग्री है, तब एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब आपको एक चीज़ पता होना चाहिए, एक समांतर चतुर्भुज के बारे में एक नियम पता होना चाहिए, ठीक ना, कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग जो होता है एक सौ अस्सी अंश होता है। अब ये तो आपको पता है समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है, लेकिन समांतर चतुर्भुज के आमने सामने के जो सम्मुख कोण होते हैं वो आपस में बराबर भी होते हैं, ठीक ना। सम्मुख कोण जो होते हैं समांतर चतुर्भुज के, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं, ठीक ना, आपस में बराबर होते हैं। तो इसमें इन दोनों कोणों का जोड़ा दिया हुआ है तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। मतलब यहाँ क्या लिखेंगे, फाइव एक्स माइनस दस बराबर हो जाएगा टू एक्स प्लस एक सौ दस। बस इसको हल कर दीजिए, आपका एक्स का मान निकल जाएगा। तो ये इधर चला जाएगा तो माइनस हो जाएगा five x minus two x, और ये इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा एक सौ दस प्लस दस कितना हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर एक सौ बीस अंश। एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ बीस बट्टा थ्री, एक सौ बीस बट्टा थ्री मतलब चालीस अंश। चालीस अंश आपका सही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं अपना इकतालीसवां नंबर का प्रश्न। तो यहाँ दिया हुआ है, छोटा कर देता हूँ इसको। यहाँ देखिए आपका दिया हुआ है कि कोण बी ए सी और कोण बी डी सी का मान, मतलब इस कोण का मान और इस कोण का मान पूछा हुआ है, ठीक ना। अब यहाँ समझिए तो कोई भी एक गोला है, ठीक ना, इसमें जो चाप काटा हुआ है, ठीक ना, ये जो चाप होता है, ठीक ना, इसका जो मान होता है, इससे निकलने वाली जो भी रेखाएं होती है, देखिए इस टाइप से बना हुआ है, ठीक ना, इस टाइप से बना हुआ है, इससे निकलने वाली जो भी कोण बनती है वो इसका आधा होता है। तो ये कोण कितना है आपका, 120 अंश है, ठीक ना। तो इससे बनने वाली जो भी कोण है वो कितनी होंगी आपकी, आधी होंगी, मतलब ये कितना होगा आपका, 60 अंश होगा, और इधर का भी आपका कितना होगा, 60 अंश होगा। तो दोनों को यहाँ जोड़ा गया है, दोनों को जोड़ देंगे तो 60 अंश और 60 अंश जोड़ देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, 120 अंश हो जाएगा। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, 120 अंश, ठीक। ये आपका एक नियम होता है। आगे बात करें तो कोई धन साधारण ब्याज की दर से 20 वर्ष में 4 गुना हो जाता है, तो ब्याज की वार्षिक दर क्या है, ठीक ना। तो मान लेते हैं हम कोई भी धन मान लीजिए एक्स है, ठीक ना, तो ये 20 वर्ष में कितना हो गया, 4 गुना हो गया, 20 वर्ष में कितना हो गया ये आपका चार एक्स हो गया, ठीक ना, 20 वर्ष में चार एक्स हो गया, ठीक ना, सॉरी यहाँ वाई लिख दिया मैं, चार एक्स हो गया। तो ये इसका ब्याज कितना बना, फोर एक्स में एक्स घटा दिए तो ब्याज कितना बना आपका, तीन एक्स बना, ठीक ना। मान लीजिए ब्याज तीन एक्स बना तो इसका दर पूछा है, ठीक ना। तो हम साधारण ब्याज का आप सूत्र जानते होंगे, पी गुणा आर गुणा टी बट्टा में सौ होता है, ठीक ना। ये होता है आपका ब्याज बराबर, ब्याज बराबर होता है मतलब इंटरेस्ट बराबर। तो ब्याज कितना है, थ्री एक्स हमने माना, पी कितना है, एक्स माना है, आर का मान निकालना है और समय है आपका बीस वर्ष, आगे सौ आपका दिया हुआ है। इसको काट लेते हैं, बीस से कम बीस, बीस पंचे सौ हो गया आपका, और ए एक्स से दोनों एक्स कैंसिल हो जाएंगे, पाँच इधर हो जाएगा तो आपका तीन गुणा पाँच हो जाएगा बराबर आर मतलब दर, ठीक ना। तो आर का मान कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट हो जाएगा आर का मान, रेट का मान पंद्रह परसेंट हो जाएगा। लेकिन इसमें ऑप्शन में कहीं भी पंद्रह परसेंट नहीं दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन आपके पूरी तरह से गलत माने जाएंगे, तो इसका आपको बोनस अंक दिया जाएगा इस प्रश्न का, इसमें ऑप्शन का सही आंसर नहीं दिया हुआ है, ये प्रश्न आपका गलत है। आगे बात करते हैं तो अगला प्रश्न आपका है फोर्टी थ्री नंबर का।
दूध पी ले दूध।
अगला प्रश्न है आपका, यदि साठ वस्तुओं का क्रय मूल्य चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक ना, क्या बोला है कि यदि साठ वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत कितना है, ठीक ना। तो देखिए चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है साठ वस्तुओं का मूल्य, तो लाभ कितना मिल रहा है, बीस वस्तुओं का। लाभ कितने का मिल रहा है, बीस वस्तुओं का मिल रहा है। लेकिन जब भी वस्तु की संख्या दिया हो, रुपया पैसा का बात नहीं कहा गया हो, तो वस्तु के विक्रय मूल्य को ही हम यहाँ नीचे लेंगे लाभ में, ठीक ना। तो चालीस पे बीस का लाभ कितना हो रहा है, चालीस पे बीस का लाभ हो रहा है। चालीस वस्तुओं को बेच रहे हैं तो बीस वस्तुओं का लाभ हो रहा है, तो सौ पे कितने का लाभ होगा, ठीक ना, यही हुआ। तो सौ पे कितने का लाभ होगा, तो देखिए बीस से कम बीस, बीस दूना चालीस और दो एक कम दो, पचास दूना सौ। कितने परसेंट का लाभ हुआ आपका, पचास परसेंट का लाभ हुआ। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, पचास परसेंट। आगे बात करते हैं, अगला आपका दिया हुआ है कि पी जो है छः हज़ार रुपये में क्रय की गई वस्तु को तीस परसेंट लाभ लेकर क्यू को बेच देता है। उस वस्तु के सजावट पर दो सौ रुपये खर्च कर क्यू उस वस्तु को चालीस परसेंट लाभ लेकर आर को बेच देता है। आर उसे दस परसेंट हानि उठाकर एस को बेच देता है, तब एस को कितना भुगतान करना पड़ेगा, ठीक ना। तो यहाँ समझिए आप क्या दिया है, पी जो है छः हज़ार रुपये में क्रय की गई वस्तु को तीस परसेंट लाभ लेकर बेच देता है। सबसे पहले छः हज़ार की वस्तु है पी के पास, वो तीस परसेंट का लाभ लेकर बेच रहा है, मतलब सौ रुपये की वस्तु को वह एक सौ तीस रुपये में बेच रहा है। तीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है, तीस परसेंट लाभ का मतलब होता है कि कोई वस्तु जिसको सौ रुपये में खरीदा हो उसको एक सौ तीस रुपये में बेच रहा है, तो तीस परसेंट उसको लाभ हो रहा है, ठीक ना। तो यहाँ क्या करेंगे, मतलब छः हज़ार का एक सौ तीस कितना होगा, सौ का एक सौ तीस कितना होगा, ठीक ना। तो यहाँ कितने में बेच रहा है वो रेट निकल जाएगा हमारा। तो देखिए ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, तेरह छंग अठहत्तर हो जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा अठहत्तर सौ, मतलब सात हज़ार आठ सौ रुपये में बेचा। एक इसको बेचा, क्यू को बेचा सात हज़ार आठ सौ रुपये में। अब क्यू ने क्या किया, क्यू उस वस्तु के सजावट पर दो सौ रुपये खर्च किया, मतलब इसमें दो सौ रुपये क्यू ने और लगाया, तो दो सौ रुपये क्यू और लगाया तो क्यू को इस वस्तु का कीमत कितना हो गया, आठ हज़ार रुपये हो गया। पहले अठहत्तर सौ था, दो सौ रुपये इसने इसमें खर्चा लगाया तो आठ हज़ार रुपये इसका कीमत हो गया। तो क्यू के लिए वस्तु का कीमत कितना हो गया, आठ हज़ार रुपये हो गया। अब क्यू ने क्या किया, क्यू ने चालीस परसेंट लाभ लेकर बेच दिया। क्यू क्या किया, चालीस परसेंट लाभ लेकर बेच दिया, मतलब सौ का कोई वस्तु क्यू लिया उसको एक सौ चालीस रुपये में बेच दिया, सौ का वस्तु एक सौ चालीस रुपये में बेच दिया तो चालीस परसेंट लाभ लेकर बेच दिया। अब इसको काट लेते हैं तो जीरो जीरो कैंसिल, ये जीरो से आपका ये जीरो कैंसिल, और चौदह अट्ठे आपका एक सौ बारह होता है, चौदह सत्ते अंठावन, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, एक सौ बारह हो जाएगा आपका। एक मिनट, यहाँ देखिए एक सौ बारह हो जाएगा और डबल जीरो मतलब ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये में क्यू ने, ओ, क्यू ने उसको बेच दिया। आगे जो है आर आर को बेचा, आर को बेचा मतलब आर लिया उससे ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये में। आर उसे दस परसेंट की हानि उठाकर एस को बेच देता है, ठीक ना। आर जो है दस परसेंट की हानि उठाता है किसमें, ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये में दस परसेंट की हानि उठाता है। दस परसेंट हानि का मतलब है यदि वह सौ रुपये में वस्तु को खरीदा है तो उसको नब्बे रुपये में बेच दिया। क्या सौ रुपये की वस्तु को नब्बे रुपये में बेच दिया तो दस परसेंट का हानि पाया, क्योंकि सौ के वस्तु को नब्बे में बेच दिया तो दस परसेंट का हानि पाया। तो इस प्रकार से अब इसका मान कितना हो जाएगा, तो ए जीरो से आपका ए जीरो कैंसिल हो जाएगा, ए जीरो से ए जीरो कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद इसका इससे गुणा कर देते हैं तो आपकी एक जीरो का एक जीरो हो जाएगा, नौ जीरो जीरो, नौ दूना अठारह हो जाएगा, नौ एक कम नौ एक दस हो जाएगा, नौ एक कम नौ एक दस हो जाएगा। तो दस हज़ार अस्सी इसका आपका सही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। यहाँ देख सकते हैं आपका दस हज़ार अस्सी इसका बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है कि संख्या, ठीक ना, पूर्ण, ये संख्या दिया हुआ है जो कि पूर्णतया ग्यारह से विभक्त हो तो स्टार का मान क्या होगा। स्टार बीच में दिया हुआ है, इसका मान पूछा है। तो आपको ग्यारह की विभाज्यता का नियम इसके लिए आना चाहिए। ग्यारह की विभाज्यता का नियम क्या होता है कि किसी भी संख्या के सम व विषम अंकों के का योग, ठीक ना, सम व विषम अंकों का जो अंतर है वो या तो जीरो हो या तो इलेवन हो। जैसे देखिए पहले नंबर पे कौन है, इसमें आठ है, ठीक ना, पहले नंबर पे आठ है तो आठ, उसके बाद दूसरा नंबर छोड़ देना है। तीसरे नंबर पर कौन है, सात है तो सात, इसको जोड़ देते हैं। तीसरे नंबर के बाद पांचवें नंबर पे कौन है, तो तीन है आपका, तीन को जोड़ देते हैं। पांचवें नंबर के बाद सातवें नंबर पे कौन है, चार है, तो चार को जोड़ देते हैं। इन सभी को जोड़ दीजिए तो आठ सात पंद्रह, तीन अठारह, चार बाईस हो गया। अब जो जो बचा उसको जोड़ते हैं तो स्टार की जगह तो स्टार रखना है अपने को, ठीक ना। उसके बाद क्या है दूसरे, उसके बाद चौथे नंबर पर क्या है, तो चौथे नंबर पर दो है, ठीक ना। उसके बाद क्या है, छठवें नंबर पर क्या है, तो आठ है आपका छठवें नंबर पर। ये कितना हो गया आपका, आठ और दो दस हो गया, ठीक ना। तो बाईस में हम दस घटाते हैं तो कितना आता है, बारह, बारह आ गया। और अपने को लाना कितना है, ग्यारह। कोई भी संख्या यदि दोनों अंकों को सम व विषम स्थान पर रखे अंकों को घटाते हैं तो या तो ग्यारह आना चाहिए या तो शून्य आना चाहिए, तभी वह संख्या ग्यारह से विभाज्य होगा। तो यहाँ बारह आया है तो इसमें यदि हम एक घटा देते हैं तो ग्यारह आ जाएगा। मतलब स्टार के जगह यदि हम एक रख कर जोड़ देते हैं तो यहाँ आपका जो है ग्यारह आ जाएगा। तो स्टार के जगह पे एक रखेंगे तो ये संख्या ग्यारह आ जाएगा, मतलब पूरी तरह से विभाजित हो जाएगा। इस प्रकार इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा एक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका A plus B plus C बराबर nine A B plus B C plus C A बराबर तेईस, तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान होगा, ठीक ना। तो इसके लिए भी आपको सर्वसमिका के सूत्र आने चाहिए, जो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C ये दिया हुआ है। इसके बराबर आपका सूत्र होता है, ये सूत्र होता है आपका A plus B plus C, ठीक ना। क्या होता है, A plus B plus C उसके बाद आपका होता है ये बड़ा कोष्टक, फिर आपका होता है A square plus B square plus C square, ठीक ना। उसके बाद minus A B plus B C plus C A, ठीक ना, ये आपका होता है सूत्र। तो इस सूत्र में देखिए यदि आप A plus B plus C का मान इसमें दिया हुआ है तो यहाँ रख दीजिएगा, A B plus B C plus C A का मान यहाँ दिया हुआ है तो यहाँ उसको उस मान को रखना है। यहाँ आपको निकालना पड़ेगा A square plus B square plus C square का मान। तो इसको कैसे निकालेंगे, एक और सूत्र लगाएंगे यहाँ, A plus B plus C का होल स्क्वायर, ठीक ना, इसके बराबर होता है A square plus B square plus C square minus two A B plus B C plus C A, ठीक ना, A B plus B C plus C A ये होता है। तो यहाँ A plus B plus C का मान रखेंगे और यहाँ A B plus B C plus C A का मान रखेंगे। उसके बाद A square plus B square plus C square का मान यहाँ आपका आ जाएगा। ये जो A square plus B square plus C square है इसका मान इन दोनों के मान को रखने के बाद इसका मान आ जाएगा। उसके बाद इसका मान आने के बाद यहाँ पुट कर देंगे, यहाँ पुट करेंगे और यहाँ मान दिया हुआ है तेईस और यहाँ मान आपका दिया हुआ है नौ, तो मान को जैसे ही रखेंगे आपका इसका आंसर आ जाएगा, ठीक ना, इसका आंसर आ जाएगा। इसका आंसर इसमें कौन सा आएगा, तो इसका आंसर इसमें शायद आएगा आपका एक सौ आठ आएगा, ठीक ना। आप हर मान रख के देख लीजिएगा, मान रखने के बाद जो भी आंसर आएगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ आठ इसमें शायद आंसर आएगा, ठीक ना, तो वो आपका सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर। आगे बात करें, यदि एक बहुपद एफ एक्स को टू एक्स प्लस थ्री से भाग दें तो शेषफल क्या होगा। तो इसको कैसे जानेंगे शेषफल क्या होगा, यहाँ बहुपद तो दिया नहीं है, एफ एक्स बराबर क्या होगा, तो इसको कैसे जानेंगे हम, यहाँ जो ऑप्शन में दिए हुए हैं, ठीक ना, इनके एक्स के जगह पे यदि इनका मान रखते हैं तो शून्य आ जाता है। क्या आ जाता है, एक्स के जगह पे इनका मान रखने पर यदि शून्य आ जाता है तो वही संख्या इसका शेषफल होगा, ठीक ना। तो कैसे जानेंगे, तो यहाँ देखिए टू एक्स प्लस थ्री दिया हुआ है, ठीक ना, टू एक्स प्लस थ्री दिया हुआ है, तो यहाँ आप समझिए, तो यहाँ कहीं माइनस का चिन्ह है क्या, नहीं है, केवल प्लस का चिन्ह है। तो प्लस वाला चिन्ह रखेंगे तो कभी भी जीरो नहीं आ सकता, जीरो आएगा वही शेषफल होगा। प्लस वाला चिन्ह रखेंगे तो कभी भी जीरो नहीं आ सकता, क्योंकि प्लस और प्लस जोड़ेंगे तो हमेशा बढ़ेगा, घटेगा नहीं, घटाएंगे तब केवल शून्य आ सकता है। तो ए और ए ऑप्शन दोनों आपके होंगे नहीं, क्योंकि इन दोनों में प्लस दिया हुआ है, आगे इसमें माइनस दिया हुआ है और इसमें, तो इसको रख के दोनों को चेक कर लेते हैं। पहले हम बी वाले को रखते हैं, तो दो गुणा क्या हो जाएगा, माइनस दो बट्टा तीन प्लस तीन, तो इसमें जीरो आ सकता है क्या, दो दूना चार हो जाएगा, मतलब माइनस चार बट्टा तीन प्लस तीन हो जाएगा, तो ये तो आपका जीरो आएगा ही नहीं, सिंपल सी बात, ठीक ना। आगे अब इसका चेक करते हैं हम डी का, तो यहाँ रख लेते हैं दो गुणा माइनस तीन माइनस तीन बट्टा दो प्लस तीन, तो ये देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा और माइनस तीन प्लस तीन हो जाएगा, माइनस तीन प्लस तीन आपका जीरो हो जाएगा, मतलब जीरो आ गया, मतलब ये जो है ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा इसका, ठीक ना, ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा इसमें। अगला बात करते हैं, आपका अगला प्रश्न है, कि निम्न का मान होगा, ठीक ना, निम्न का मान होगा, ठीक ना, एक माइनस एक बट्टा दो का होल स्क्वायर, एक माइनस एक बट्टा तीन का होल स्क्वायर, एक माइनस एक बट्टा चार का होल स्क्वायर, डॉट डॉट इस प्रकार से दिया हुआ है। जब भी आपके पास इस प्रकार के क्रम दिए हों, इसका एक सूत्र होता है, उस सूत्र को मैं आपको बताता हूँ। इसका एक सूत्र होता है इस प्रकार, जब भी आपके पास one minus one by two का होल स्क्वायर शुरू से ही दिया हुआ हो, किसी भी अंक तक दिया हुआ हो, ठीक ना, तो इसका एक सूत्र होता है जैसे पी एन बराबर होता है n plus one, n plus one upon two n, n plus one upon two n. N का मान यहाँ कितना दिया, एन जो है अंतिम संख्या होता है, एन क्या होता है अंतिम संख्या, अंतिम संख्या कितना दिया हुआ है बीस, तो पी बीस, ठीक ना, इसका मान तो एन प्लस वन क्या होगा बीस प्लस वन, बीस, बीस प्लस वन हो जाएगा। उसके बाद टू एन करेंगे मतलब दो गुणा बीस करेंगे, ठीक ना, मतलब कितना हो जाएगा बीस और एक इक्कीस हो गया, बीस दूना चालीस हो गया, तो चालीस इक्कीस को चालीस से भाग देंगे तो जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। कितना आ जाएगा यहाँ जीरो बार पढ़ेंगे फिर दशमलव लगाएंगे, कितना हो जाएगा यहाँ दो सौ दस लगा हो जाएगा, तो चालीस पंचे दो सौ दस हो जाएगा, पाँच आपका, उसके बाद दस बचेगा, दस में फिर एक जीरो लगाएंगे तो आपका सौ हो जाएगा, चालीस दूना सौ अस्सी हो जाएगा। उसके बाद आपका बचेगा बीस, चालीस पंचे दो सौ, कितना हो जाएगा zero point five two five, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा zero point five two five. अगला प्रश्न देखते हैं उनचास नंबर का। अगला प्रश्न है बारह के दो गुणजों का लघुत्तम समापवर्तक एक हज़ार छप्पन है, यदि इनमें से एक संख्या बत्तीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी। अब यहाँ आपको एक सूत्र मैं बताता हूँ, लेकिन सूत्र से यहाँ थोड़ा सा आपको घुमा दिया है, ठीक ना, लेकिन आपको यहाँ घूमना नहीं है। एक सूत्र होता है ल स गुणा म स बराबर क्या होता है पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, क्या होता है ल स गुणा म स बराबर पहली संख्या गुणी दूसरी संख्या होता है, ठीक ना, ल स गुणा म स बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या होता है। तो यहाँ देखिए बारह के गुर्जों का क्या बोला है, क्या बोला है बारह के गुर्जों का, बारह के गुर्जों का कहने का मतलब है कि जो कि बारह के पहाड़ा में आता हो, ठीक ना, दोनों दोनों संख्या बारह के पहाड़ा में आता हो, उनका लघुत्तम समापवर्तक एक हज़ार छप्पन है, तो बारह क्या हो जाएगा उनका म स हो जाएगा, म स हो जाएगा मतलब महत्तम समापवर्तक S C F highest common factor हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा बारह और एल सी एम दिया हुआ है एक हज़ार छप्पन, दूसरी पहली संख्या दिया हुआ है दूसरी संख्या निकालना है, तो बस एल सी एम आपका दिया हुआ है एक हज़ार छप्पन, मान रख देते हैं। उसके बाद आपका एच सी एफ दिया हुआ है बारह, मान रख देते हैं, पहली संख्या दिया हुआ है एक सौ बत्तीस, मान रख देते हैं, दूसरी संख्या को एक्स मान लेते हैं, एक्स का मान निकालना है तो बस इसको पक्षांतर कर दीजिए, एक सौ छप्पन गुणा बारह बट्टा एक सौ बत्तीस, इसको काट दीजिए, आपका एक्स का मान आ जाएगा। तो बारह से काट देते हैं, बारह एक कम बारह, बारह एक कम बारह, ग्यारह हो गया, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह नवा निन्यानवे, उसके बाद बचा छः, ग्यारह छः छियासठ, एक्स का मान कितना आ गया आपका छियानवे, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा छियानवे।
चलिए पचासवां प्रश्न देख लेते हैं, अंतिम प्रश्न, शायद ये अंतिम है आपका, क्योंकि बीस तीस पचास होता है। हाँ ये अंतिम प्रश्न है आपका। हाँ, चूँकि मैं मंडी निरीक्षक का एग्जाम नहीं दिया था, इसका पेपर मुझे कल ही मिला, तो मैं कल मतलब शाम टाइम मिला, तो Reasoning का वीडियो मैंने इसका बना चुका हूँ, ठीक ना। और मैथ का वीडियो आज बना रहा हूँ, चूँकि मुझे सुबह से खाली टाइम नहीं था, फ्री टाइम नहीं मिला था, इस वजह से मैं सुबह से वीडियो नहीं बनाया था ना। तो शाम को ये आपका यहाँ टाइमिंग आपको दिख रहा होगा, देखिए शाम को ये जो टाइम आपका दिख रहा है पौने ग्यारह बजे ये वीडियो बनाया जा रहा है आपके लिए, ठीक ना। और अपलोड या आपको सुबह किया जाएगा ये सुबह, ठीक ना, सुबह सात से आठ बजे तक आपका अपलोड हो जाएगा ये वीडियो, ठीक ना। तो यदि आपको मेहनत अच्छी लग रही होगी तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और यदि आप इसके कटअप के बारे में जानकारी चा, चाहते हैं, कटअप कितना जा सकता है, कैसा स्कोर जा सकता है, ठीक ना, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और आप अन्य सब्जेक्ट का भी, अन्य विषय का भी उत्तर चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं सभी को आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ठीक ना। अच्छा आप कमेंट कीजिएगा यदि आपको अच्छा लगता है तो, और कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा हमें, ठीक ना। ये लास्ट प्रश्न का भी हम देख लेते हैं, इसका भी आंसर। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। अगला है आपका जो इसमें दिया हुआ है एक्स का मान रूट तीन बट्टा दो, लेकिन इसको यदि हम यहीं यहीं भी हम मान रख सकते हैं, लेकिन यहाँ यदि हम मान रखेंगे तो ये बहुत ही लेंथी चला जाएगा ये प्रश्न, ठीक ना। बहुत ही बड़ा आपको कैलकुलेटिव में हो जाएगा, आपका हल ही नहीं होगा और आप बहुत टाइम लगा देंगे इसमें। तो इसको हम क्या करेंगे, इसका पहले परिमेयकरण कर लेंगे। परिमेयकरण करने का मतलब होता है एक प्लस एक्स दिया हुआ है, उसके बाद दिया हुआ है एक माइनस एक्स, ठीक ना, ये दिया हुआ है। उसके बाद क्या दिया हुआ है, एक्स एक प्लस एक्स, फिर दिया हुआ है एक माइनस एक्स। इसका मतलब इसको गुणा करेंगे तो नीचे का चिन्ह बदल दिया जाता है, नीचे का चिन्ह जो माइनस है उसको प्लस कर दिया जाएगा। मतलब क्या किया जाएगा, one plus x plus one minus x, ठीक ना। इसका गुणा ऊपर नीचे कर देते हैं, जिसको बोला जाता है हर का परिमेयकरण, ठीक ना, वन माइनस एक्स। जैसे ही इसको हल करेंगे लास्ट में आपको एक छोटा मान आ जाएगा, उस छोटा मान में आप x का मान रूट तीन बट्टा दो ये दिया हुआ है, इस प्रकार जैसे अभी बताया उससे आप हल करेंगे। उसके बाद लास्ट में एक छोटा मान आ जाएगा, उसके बाद x का मान आप रूट तीन बट्टा दो रख देंगे। जैसे ही आप मान रख देंगे आपका आंसर आ जाएगा, शायद आपका ऑप्शन नंबर डी आएगा, इसमें रूट तीन आएगा। तो आप रख के देख लीजिएगा, जो भी मान आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा इसमें। तो आज हमें पूरे प्रश्नों का उत्तर हमने देख लिया, तीस प्रश्नों का उत्तर, जिसमें हमारा एक घंटे का समय लग गया, ठीक ना। तो आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और आपको पता चल गया होगा कि आपने कितने सही उत्तर इसमें अटेम्प्ट किए हैं। तो आप कितने इसमें से सही बनाए हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कितने मार्क्स ला सकते हैं इसमें, ठीक ना, आपको पता होगा तो। और गणित में आपने कितने अटेम्प्ट किया है, साथ में Reasoning में भी कितने अटेम्प्ट किए हैं, सारे का मार्क्स आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और जिस भी प्रकार का वीडियो आपको चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा किस प्रकार का वीडियो चाहिए। साथ में अभी जो व्यापम का एग्जाम होने वाला है, सीजी व्यापम का, ठीक ना, विभिन्न एग्जाम अभी होने वाले हैं, जैसे आपका एसआई का एग्जाम होगा, है सबसे पहले आपका जो है वन क्षेत्र क्षेत्र रक्षक का एग्जाम होगा। सबसे पहले आपका क्षेत्र रक्षक का एग्जाम होगा, उसके बाद वन क्षेत्रपाल क्षेत्रपाल का एग्जाम होगा, सहायक सम परीक्षक का एग्जाम होगा, डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्जाम होगा, सहायक ग्रेड तीन का एग्जाम होगा, उसके बाद एसआई का एग्जाम भी होगा। तो आप किस भर्ती परीक्षा की और आगे की तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और मेरे द्वारा आप किस विषय किस सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। आप लोगों की फरमाइश के अनुसार मैं आप लोगों की तैयारी कराऊंगा। ठीक, तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे शेयर जरूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि सभी को इसका आंसर का पता चल सके और अच्छे से जान सकें। तब आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।